Hello everyone, welcome to my channel. आज की इस वीडियो में मैं आपको डेढ़ Meter कपड़े से फ्री साइज़ की सलवार बनाना बताऊंगी। तो इस मेथड से आप 42 से 44 हिप साइज़ तक के लिए आराम से सलवार बना सकते हैं। तो इसके लिए मैंने डेढ़ Meter कॉटन का कपड़ा लिया है और इस कपड़े का जो अर्ज है वो है 44 इंच का। अब मैं आपको बताती हूँ कि कपड़ा कैसे फोल्ड करना है। तो मान लीजिए ये हमारा कपड़ा है और ये कपड़े की लंबाई है डेढ़ Meter की और ये कपड़े का अर्ज है यानी कि विड्थ कपड़े की है 44 इंच की। अब हमें इस कपड़े को विड्थ वाइज यानी कि अर्ज में बिल्कुल सेंटर से फोल्ड कर देना है। अब इसके बाद हमें इसको अर्ज में ही एक बार बीचों बीच से यानी कि सेंटर से और फोल्ड कर देना है। अब आप देखेंगे कपड़ा यहाँ पे हमारा चार पार्ट्स में आ गया है और सेम इसी तरह से अब हमें मेन कपड़ा भी फोल्ड कर देना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने मेन कपड़े को भी इस तरह से फोल्ड कर दिया है, चार पार्ट्स में हमारा कपड़ा। अब यहाँ ऊपर की तरफ से हमें नीचे को पहले दो इंच पे निशान लगाना है बेल्ट के लिए। तो दो इंच पे निशान लगाया मैंने और अब इस लाइन को हमें स्ट्रेट कर देना है। तो देखिए मैंने इसको स्ट्रेट कर दिया है। अब इससे नीचे की तरफ को हमें अपनी लेंथ के लिए निशान लगाना है। तो जितने भी आपको सलवार की रेडी नाप चाहिए उससे आप डेढ़ इंच घटा दीजिए, क्योंकि डेढ़ इंच का नीचे पहुंचा बनेगा और आधा इंच हमें जोड़ देना है जो सिलाई में मार्जिन दबेगा उसके लिए। जैसे मुझे सलवार की लेंथ चाहिए 37.5 इंच की, उसमें से मैं डेढ़ इंच घटा रही हूँ पहुँचे का, तो आया 36 इंच, और आधा इंच जोड़ रही हूँ जो सिलाई मार्जिन है उसका, तो आया 36.5 इंच। तो 36.5 इंच पे मैंने निशान लगाया। अब इस लाइन को हमें स्ट्रेट कर देना है। तो यहाँ पर मैंने इसको स्ट्रेट कर दिया है। अब सेम मार्किंग के ऊपर हमें इसकी cutting कर लेनी है। तो देखिए मैंने इसकी cutting भी कर ली है। देखिए यहाँ से पूरी फोल्डेड वाली साइड है और यहाँ से ओपन वाली साइड है। तो ये जो फोल्डेड वाली साइड है यहाँ पे हमें आसन के लिए निशान लगाना है और ये जो हमने बेल्ट की लाइन खींची है ना, यहाँ से नीचे की तरफ को हम लगाएंगे। तो ये फ्री साइज़ की सलवार है, इसलिए मैं इसका जो आसन है उसकी लंबाई यहाँ पे 14 इंच की रख रही हूँ। ये 14 इंच पे आसन के लिए निशान लगा लिया। अब ये नीचे बॉटम के लिए हमें निशान लगाना है। तो जो ओपन वाली साइड है यहाँ से अंदर की तरफ को हमें आठ से नौ इंच पे करीब निशान लगाना है पहुँचे के लिए। तो मैं यहाँ पर आठ सवा आठ इंच पे करीब निशान लगा रही हूँ। और अब इस पॉइंट को हमें ऊपर आसन वाले पॉइंट पे स्ट्रेट लाइन से ज्वाइन कर देना है। अब ये सेम मार्किंग के ऊपर हमें इसकी cutting कर लेनी है। इसके बाद यहाँ पर एक फोल्ड आया हुआ है कपड़े का, तो इसको भी हमें कट करके ओपन कर लेना है। अब ये जो सेंटर से पार्ट बच गया है इसको हमें ऐसे ही संभाल के रख देना है, इसको हम मियानी के रूप में यूज़ करेंगे। अब इस सलवार के दो ऊपर के पार्ट्स मैं उठा के इस तरह से यहाँ पे सलवार को फैलाते हुए रख दे रही हूँ। तो इसको ओपन करने के बाद अब हमें इसकी साइड वाला हिस्सा सिलना है। तो ये जो साइड से ओपन वाला पार्ट है इसको हम उल्टी तरफ को करेंगे सलवार को। उसके बाद यहाँ पे कोने से कोना मिलाते हुए दोनों पार्ट्स को इस तरह से रखना है और फिर इसमें यहाँ पे सिलाई लगा लेनी है। सेम इसी तरह से दूसरी तरफ भी सिलाई लगा लेनी है हमको।
तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने इसके दोनों तरफ यहाँ पे सिलाई लगा के बंद कर ली है। अब हमें इसके पोंचा बनाना है, तो उसके लिए मैं इसके जो बॉटम वाला हिस्सा है इसको ओपन करते हुए इस तरह से रख दे रही हूँ। अब थोड़ा सा नज़दीक से मैं आपको दिखा देती हूँ। यहाँ पे देखिए मैंने यहाँ पे एक कपड़े का टुकड़ा लिया हुआ है। इसकी लंबाई हमारे पोंचे के जितनी है और इसकी चौड़ाई जो है वो चार इंच की मैंने ली है। अब मैंने यहाँ पर डेढ़ इंच चौड़ी बुकरम की पट्टी ली हुई है। इसकी लंबाई हमारे पोंचे के जितनी है। अब हमें इसको ये पट्टी से आधा इंच अंदर की तरफ को करते हुए रखना है और इसको प्रेस से चिपका लेना है। तो देखिए मैंने यहाँ पर इसको चिपका लिया है आधा इंच का मार्जिन छोड़ते हुए। अब इस पट्टी को हमें उठा के बॉटम वाले के ऊपर रखना है। ध्यान रहे हमें पोंचे की सीधी तरफ सलवार की उल्टी तरफ के ऊपर रखनी है इस तरह से, और यहाँ पर कोने पे आधा इंच की दूरी पे सिलाई लगा लेनी है। तो देखिए मैंने इसमें सिलाई लगा ली है। अब हमें सलवार को सीधी तरफ को पलट लेना है और सीधी तरफ को पलटने के बाद ये बुकरम वाले का जो आधा इंच का मार्जिन है इसको हम अंदर को फोल्ड करेंगे। उसके बाद एक फोल्ड और कर देंगे यहाँ पर जो सिलाई की लाइन है यहाँ तक इस तरह से। तो पूरे को इस तरह से फोल्ड करते हुए हमें यहाँ पर इसमें सिलाई लगा लेनी है। तो ये देखिए मैंने इसमें सिलाई लगा ली है। अब इसका जो बॉटम वाला पार्ट है इसमें मैं लेस लगा रही हूँ डिज़ाइन के लिए। तो सलवार के पीछे की तरफ को इस तरह से करते हुए मैं लेस रख रही हूँ और इसको भी मैं यहाँ पे स्टिच कर लूँगी। तो देखिए मैंने इसमें लेस लगा ली है और ये पोंचा बन के तैयार हो गया है। सेम इसी तरह से हमें दूसरी तरफ का पोंचा भी बना लेना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोनों तरफ के पोंचे मैंने बना लिए हैं। अब देखिए यहाँ बीच में से मैंने आपको एक कपड़ा बचाने के लिए बोला था, तो ये देखिए ये कपड़ा मैं यहाँ पर ले रही हूँ और इस तरह से हमने यहाँ सेंटर से कट किया हुआ था इसको। तो इसको हमें लेना है और दोनों को एक दूसरे के ऊपर इस तरह से मिलाते हुए रखेंगे हम, और फिर इसकी जो चौड़ी वाली साइड है इसको सिलाई लगा के बंद कर लेंगे। तो इसमें मैं यहाँ पे सिलाई लगा लूँगी। तो देखिए मैंने इसको सिलाई लगा के बंद कर लिया है और अब इसको हमें इस तरह से ओपन करना है और उसके बाद सेंटर से एक बार फोल्ड कर देना है इस तरह से। अब यहाँ पे देख सकते हैं जो हमारा जॉइंट आया हुआ है जहाँ पे हमने सिलाई लगाई थी, ये वाला जो हिस्सा है कपड़े का ये हमारा यहाँ ऊपर आसन से जॉइन होना चाहिए। तो इसको जॉइन करने के लिए मैं यहाँ पे नज़दीक से आपको दिखा देती हूँ। तो देखिए ये नीचे वाले का जो सेंटर वाला है वो यहाँ पे आसन में इस तरह से जुड़ेगा और जो साइड वाला हिस्सा है वो इधर नीचे पाँव वाली साइड को इस तरह से जुड़ जाएगा। तो दोनों तरफ से हमें इस तरह से इसको जोड़ना है और इसको जोड़ने के बाद यहाँ पर इसके दोनों तरफ पे हमें सिलाई लगा लेनी है। तो इसको सिलना कैसे है वो बता देती हूँ। तो पहले हम एक पार्ट को सिलेंगे, तो उसके लिए हमें इसको ओपन करके रख देना है और ओपन करने के बाद यहाँ पर इन दोनों को इस तरह से मिलाते हुए हम रखना है और फिर इसको पिन से आप अटैच कर लीजिए। सेम इसी तरह से बॉटम वाली साइड को भी मैं मिलाते हुए रख रही हूँ और इसको पिन से अटैच करते जा रही हूँ। तो एक साइड अटैच कर ली है हमने। सेम इसी तरह से दूसरी वाली तरफ में भी हमें यहाँ पर दोनों कपड़ों को मिलाते हुए रखना है और इसको सिलते जाना है। तो यहाँ पे मैं इसमें सिलाई लगा लूँगी।
तो यहाँ पे देख सकते हैं मैंने इसकी एक तरफ पे सिलाई लगा ली है। अब इसकी जो दूसरी वाली तरफ है, पीछे वाली साइड, इसको भी हमें सिलना है। तो इसको सिलने के लिए मैं पहले सलवार को पीछे की तरफ को यहाँ पे पलट ले रही हूँ। तो यहाँ पे मैंने सलवार को पलट के रख लिया है। अब हमें वापस से इसके सेंटर को यहाँ पे सलवार के आसन से मिलाते हुए रखना है और इसको पहले मैं पिन से अटैच कर लूँगी। अब सेम इसी तरह से साइड वाले हिस्से को भी हमें इस तरह से मिलाते हुए रखना है और पिन से अटैच करते जाना है। अब हमें इसमें सिलाई लगा लेनी है। तो सिलाई कैसे लगानी है वो बताती हूँ। तो देखिए इस तरह से हम कपड़े को मिलाते हुए रखेंगे और यहाँ पौंचे से सिलाई लगाना स्टार्ट करेंगे। तो इस तरह से हमें यहाँ पे सिलना है और यहाँ साइड में ऐसे कपड़े को मिलाते हुए हम इसको भी स्टिच कर लेंगे। देखिए कपड़े को मैंने यहाँ पे स्टिच कर लिया है और ये हमारा यहाँ पे आसन बन के तैयार हो गया है। और ये कपड़ा जो है हमारा यहाँ पे मियानी का काम भी करेगा और सलवार की घेर भी बढ़ा देगा। अब इसकी जो कमर है इसमें हमें elastic लगाना है। तो यहाँ पे मैं नज़दीक से आपको दिखा देती हूँ। तो देखिए यहाँ पे जो हमने दो इंच पे बेल्ट के लिए निशान लगाया था, सेम इसी निशान को मैं यहाँ पे कपड़े की उल्टी तरफ पे भी लगा ले रही हूँ। सेम इतना ही निशान दो इंच पे हमें बैक में भी लगा लेना है। अब यहाँ जहाँ हमने निशान लगाया यहाँ तक के कपड़े को हमें कपड़े की उल्टी तरफ को पलट देना है और फ्रंट और बैक दोनों में आप इसको फोल्ड कर दीजिए। उसके बाद कोने से आधा इंच का कपड़ा हमें अंदर को फोल्ड करना है और पूरी गोलाई में सिलाई लगा लेंगे फ्रंट और बैक दोनों तरफ पे, और बीच में थोड़ी सी जगह छोड़ देंगे elastic के लिए। तो देखिए मैंने इसमें सिलाई लगा ली है और elastic के लिए थोड़ी जगह छोड़ दी है। अब मैं elastic ले रही हूँ। इसकी चौड़ाई जो है डेढ़ इंच की है और लंबाई कमर से दो इंच कम होनी चाहिए। जैसे कमर मेरी बत्तीस इंच है तो इसकी लंबाई मैंने तीस इंच की ली है। अब elastic को हमें यहाँ पे इसकी कमर में लगा देना है और स्टिच कर लेना है। Elastic लगाने की पूरी डिटेल में वीडियो मैं ऑलरेडी बना चुकी हूँ। अगर आपको देखनी है तो लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। तो अब मैं इसमें elastic लगा लूँगी। तो देखिए मैंने इसमें elastic लगा लिया है
और ये सलवार बनके हमारी तैयार हो गई है।